There is no country more diverse than India रंगो का देश चाहर दिन एक तेवहार है हमारी कला, संस्कृती, सब्भेता इतनी सम्रिद्ध शाली है कि आज से 5000 वर्ष पूर जब विश्व में जादा तर सब्भेताई खाना बदोश जीवन विथीत करती थी तब भारत में सिंदु घाटी उन्नती के शिखर पर थी रिगवेद विश्व का सबसे प्राचीन लिखित गरंथ है भारती सब्भेता और वेदों ने आज से कई हजार वर्ष पूर पॉइंट, जीरो, नंबर सिस्टम, नैविगेशन और कैलेंडर से लेकर नित्य, गायन, वादन और सभी कलाओं के सास साथ Spirituality, Astronomy, Literature, Science, Engineering, Construction, Mathematics, Agriculture, Business, Constitution of Natural Law और Medical Science के सास साथ Space Science तक का लिखित प्रमानित ग्यान दिया है इस संसार के सबसे प्राचीन नगर भारत में है Golden Temple तुनिया में सबसे ज़ादा देखे जाने वाला धार में किस थल है जहां जाती, धर्म, वर्ग और उम्र के दायरों से उपर उठकर हर रोज लगभग एक लाख लोगों को श्रद्दा से भोजन कराया जाता है ऐसा देश जहां तीन लाख से अधिक मस्जिते हैं वाले बुद्धा के विचार है, जीजस की प्रेयर है, वह है गुरू की अरतास है, रहीम की खीर है और राम का प्रिशाद है अनेकता में एकता की इस से बहतरीन जलक शायद ही कहीं और होगी और तो और विश्व के 75 प्रतिशत बाग भारत में पाइब है जाते हैं, और साथ ही भारत के लोह पुरुष, सर्दार वल्लब भाई पटेल जिनकी नर्मदा नदी के एक छोटे से टापू पर बनाई गई विश्व की सबसे विशाल प्रतिमा दुनिया का सबसे बड़ा स्कूल, सबसे उचा क्रिकेट ग्राउंड, फ्लोटिंग पोस्ट ऑफिस, एंटी ग्रेविटी हिल्स, द वर्ल्स चीपिस्ट कार, दुनिया का सबसे बड़ा ρेल बिज्ट, दुनिया की पहली हॉस्पिटल ट्रेन वैसे ट्रेन से याद आया यहाँ डर के आगे जीत है और दादर के आगे सीट है क्योंकि भारत में प्रती दिन जितने लोग रेलवेज में ट्रेवल करते हैं उतनी तो आस्टेलिया की पॉपोलेशन है आदे से कुछ जादा पूरे से कुछ कम जो लाखों में एक होते हैं वही है हम भारत की जुड़वा बहने ताशी और नुंग्शी मलिक जिन्नोंने 23 साल की उम्र में माउंट एवरिस सहिद दुनिया के सातों महादीब की सबसे उची परवट शेणियों को फतै कर किनीज बुक और वर्ल्ड रिकॉर्ड में अपना नाम दर्ज किया है जोती अमगे इस दर शॉटिस वूमें इन दी अर्थ और दुनिया भर में जितना सोना है उसका 11 प्रतीशत सोना तो केवल भारती महिलाओं के पास है पूरी दुनिया में सबसे जादा महिला पाइलेट्स भारत में है और भारती मां हर भारती मां टॉक्टर होती है विदावर मेबीज डिग्री एंड वी हेव रिकॉगे नाइस थर्ड जेंडर एवरीवन इस गैरेंटीड देर राइट्स इन आर कंट्री और कुछ चीजे बेवजा ही अच्छी लगती है जैसे कि इंडियन कुजीन जिसमें है परमपराओं का तड़का विवित्ताओं का स्वाद खटा मीठा चटपटा हर जाइका है लाजवाब दुनिया का सबसे बड़ा मसालों का उत्पादक देश भारत जहां विश्यो की 25 प्रतीशत दालों का उत्पादन किया चाता है और यहां सबकी एक ही राय है कि दुनिया की सबसे बहतरीन चीज चाय है और यह किस्सा नहीं कहानी है सारी दुनिया को जो सुनानी है अब जीना यहाँ मरना यहाँ इसके सिवाज जाना कहां यहाँ सिनेमा मैजिक है, एडिक्षन है, पागलपन है, प्यार है, थेरेपी है इंडियन फिल्म इंडस्ट्री पूरी दुनिया में सबसे जादा फिल्म प्रेड्यूस करने वाली इंडस्ट्री है और अब Hollywood की बड़ी-बड़ी media companies, 21st Century Fox, Warner Brothers, The Wall Disney भी पॉलिवुड में invest कर रही है और बड़े-बड़े देशों में ऐसी छोटी-छोटी बाते होती रहती है Because Shah Rukh Khan is the richest actor of this planet अब पूरे वल्ड में Amazon Prime Video इंडिया में सबसे सस्ता है Microprocessor Pentium Chip, Optic Fiber और Radio Wireless Communication से लेकर The World's Smallest Satellite को भारत ने जात किया है Spinning Wheel, Cotton Cultivation, Diamond and Jink Mining से लेकर Fibonacci Numbers, Pinary Code और Ruler तक उस देश की देन है जहां जाती, धर्म, भाशा, बोली, अलग-अलग है फिर भी सबका हैस्तमान, पूर्व से लेकर पश्यम तक, सारा एक हिंदुस्तान दुनिया की सबसे तेज सूपर सौनिक क्रूज मिसाइल ब्रम्भोस और थोरियम बेस न्यूक्लियर पावर वाला देश जिसने अपने एक लाख वर्षों के इतिहास में कभी किसी देश पर पहले आकरमर नहीं किया वो इतिहास है भारत दुनिया की सबसे तेजी से पढ़ती हुई अर्थ विवस्त था जहां विश्व की सबसे बड़ी यूवा अबादी रहती है उन यूवाओं की रग रग में दोड़ता सुर्ख लाल रंग है भारत विश्व का सबसे बड़ा लोकतंत्र जहां फरिष्टे सिर्फ आस्मान में नहीं रहते जमीने हिंद में उन्हें जवान कहते हैं जो माइनस त्रेपन डिगरी सेल्सियस की थंड से लेकर पावन दशमलो चार डिगरी सेल्सियस की गर्मी में भी सीमा पर तैनात होकर देश की रक्षा करते हैं और अपनी मात्र भूमी के लिए मुस्कुराते हुए चान भी दे देते हैं वो जवान वो सैनिक है भारत ऐसा देश जहां देश को देश नहीं मा भारत माता समझा जाता है ऐसे अखंड भारत का नागरिक होने पर हमें गर्व होना चाहिए और यहीं वो चीज है जो इस देश को एक महान देश बनाती है और अगर आप सब का दिल भी इन बातों से जोरों से धड़कने लगा है तो इसे अपने साथियों से जरूर शेयर करें वन दे मात्रम